अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कुवैत से कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहे हैं, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में देख लेते हैं। कुवैत से दोस्तों सभी खबर देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों यहाँ पे बता दें कि नया वीज़ा रिक्वायरमेंट को लेकर के है, जो लोग मेडिकल लाइन में आना चाहते हैं मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ में, उनके लिए दोस्तों बहुत ही अच्छी अपडेट है। आपको बता दें कि कुवैत का जो सिविल सर्विस कमीशन है, उन्होंने मेडिकल का जो भी रिक्वायरमेंट है यहाँ पे दोस्तों बताया गया है कि डॉक्टर से लेकर के नर्सिंग स्टाफ, टेक्नीशियन और फार्मासिस्ट, दोस्तों इन सभी लाइन में जो लोग भी आना चाहते हैं, जो लोग यानी कि कोर्स कर रखे हैं इंडिया से, अगर बाहर कंट्री जैसे कि कुवैत आने के लिए दोस्तों उनके लिए ये एक अच्छा ऑफर रहेगा। क्योंकि अभी तक आपको बता दें कि जो नया रिक्वायरमेंट है उसके ऊपर कोविड 19 के कारण बैंड लगा हुआ था, लेकिन अभी यहाँ पे बैंड को लिफ्टेड हटा दिया गया है। The civil services commission has lifted the ban on the requirement of non Kuwaitis for. तो दोस्तों यहाँ पे क्लियर बता दिया है कि ये कि ये सभी कुछ जो नॉन कुवैती है यानी कि प्रवासी है उनके लिए रिक्वायरमेंट को खोल दिया गया है। तो दोस्तों कुवैत से अच्छी अपडेट है। आपको बता दें कि कुवैत के अंदर जैसे ही कोविड 19 का केसेस कम होता हुआ जा रहा है, उस तरीके से कुवैत के अंदर सभी विभाग के अंदर एक अच्छी अपडेट आ रही है। उसके बाद दोस्तों कुवैत से अगली अपडेट कुवैत डीजीसी की तरफ से है। दोस्तों बताया गया है कि कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए और भी कई डेस्टिनेशन को जल्द ही जोड़ा जाएगा। यानी कि दोस्तों जितने भी डेस्टिनेशन के ऊपर पाबंदी लगा हुआ था उन सबको जल्द से जल्द जोड़ा जाएगा। यहाँ पे साथ ही बताया है कि सऊदी अरब का रियाद के लिए एक फ्लाइट को डेली से चालू कर दिया गया है। दोस्तों बता दें कि काफी लंबे समय से सऊदी और कुवैत के बीच जो एयरलाइंस का संचालन है वो बंद था कोरोना के कारण, लेकिन अभी कुवैत गवर्नमेंट की तरफ से बताया गया है कि डेली रियाद के लिए एक फ्लाइट को स्टार्ट कर दिया गया है। उसके बाद दोस्तों कुवैत से अगली अपडेट कुवैत सिविल आईडी को लेकर के है। यहाँ पे कुवैत का जो पब्लिक अथॉरिटी है उनकी तरफ से बताया गया है कि कुवैत सिविल आईडी में कुछ अपडेट हो सकता है। यहाँ पे दोस्तों सिटीजन और प्रवासी दोनों के लिए बताया गया है कि जितने भी कुवैत से सिविल आईडी इशू होता है उसमें कुछ अपडेट करने की जरूरत है। तो हो सकता है दोस्तों सिविल आईडी में कुछ नया चेंजिंग हो। तो दोस्तों ये कुवैत से कुछ अपडेट था। कुवैत से दोस्तों सभी खबर देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें। दोस्तों मिलते हैं कुवैत से अगली अपडेट के साथ।